नमस्कार दोस्तों, Health Healing and Homeopathy के इस नए वीडियो में आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है। मैं doctor S P Dey, consultant homeopathic physician and nutritionist, आज आप लोगों से बात करूंगा इस समय का सबसे बहुचर्चित जो प्रॉब्लम है वो है कोविड के बाद d dimer हाई हो जाना। और d dimer high high हो जाने पर पेशेंट्स में बहुत ज़्यादा फियर और एंग्जाइटी बना रहता है कि मुझको stroke या heart attack हो जाएगा। तो पहले मैं आपको थोड़ा सा समझा दूं। देखिए, d dimer एक प्रोटीन फ्रेगमेंट है। जब कोई पेशेंट्स ऐसे हैं जिनका d dimer हाई हुआ है तो डबल जो नॉर्मल वैल्यू है उससे डबल से भी ज़्यादा अगर आता है तो डॉक्टर लोग ये पकड़ लेते हैं कि उनके अंदर कोई कोआगुलेशन प्रोसेस चल रहा है। तो अगर आपका ऐसा सिचुएशन है तो आपको ज़रूर एक अच्छा कार्डियोलॉजिस्ट या कोई भी C T B S surgeons वगैरह जो होते हैं इनके साथ कंसल्ट में रहना चाहिए। Homeopathy में अगर आप मेडिसिन्स लेना चाहते हैं तो सबसे अच्छा जो मेडिसिन्स है वो मैं आज बताऊंगा। सबसे पहले एक कॉम्बिनेशन मैं बताऊंगा। ये कॉम्बिनेशन में हम लोग चार मादर टिंचर यूज़ करते हैं। उसमें नंबर वन है Cucurma longa, Cucurma longa mother tincture. उसके बाद है Zinziber officinalis mother tincture, उसके बाद है Allium staiva मदर टिंचर और उसके बाद है Ginco biloba मदर टिंचर। जो चार हर्ब्स मैंने यहाँ पे बताया सब हर्बल है। ये सब एकदम पोटेंट एंटी कोआगुलेटरी इफेक्ट्स वाला हर्ब्स है। ये चार मेडिसिन्स का मदर टिंचर आपको ऑनलाइन में भी मिल जाएगा या आप किसी भी अच्छा कंपनी का थर्टी एम एल का Homeopathy मेडि जो सील फाइल है आप लेंगे। फिर से एक बार मैं रिपीट कर रहा हूँ, Curcuma longa mother tincture, Zingiber officinale mother tincture, Allium sativa mother tincture, Ginkgo biloba mother tincture. ये चार मादर टिंचर आप थर्टी एम एल का सील फाइल खरीद लीजिए। एक बड़ा सा शीशी में 200 ml या 150 ml का शीशी में इसको आप इक्वल अमाउंट में थर्टी एम एल करके मिक्स कर दीजिए, अच्छा से सेक कर लीजिए। अगर आपका d dimer हाई है तो 15 एम एल करके आप दिन में तीन बार खाने के बाद, जो कॉम्बिनेशंस मैंने बताया कॉम्बिनेशन का फिफ्टीन सॉरी पंद्रह बूंद करके आपको दिन में तीन टाइम खाने के बाद लेते रहना है, लगातार दो महीने तक लेना है। इसके साथ फिर भी अगर आपका लेवल बढ़े या कोई प्रॉब्लम हो तो आप ज़रूर कंसल्ट कीजिएगा किसी भी अच्छे डॉक्टर से। और एक मेडिसिन आपको इसके साथ लेना है, वो पोटेंसी में लेना है, इसको मिक्स नहीं कर सकते इसके साथ, वो है Latrodectus mactans. Latrodectus mactans एक एंटी एंजाइना, एक एंटी कोआगुलेशन मेडिसिन है, बहुत ही अच्छा मेडिसिन है। कभी-कभी इसको हम लोग बहुत ही फ्रीक्वेंटली यूज़ कर सकते हैं, अच्छा सक्सेसफुल यूज़ कर सकते हैं। इसका आपको सिक्स पावर में लेना है। सिक्स पावर में इसको दिन में चार बार आपको लेना है, दो से लेकर तीन बूंद एक चम्मच गर्म सॉरी एक चम्मच नॉर्मल पानी में दो से लेकर तीन बूंद आपको लेना है फोर टाइम्स ए डे। जो मदर टिंचर मैंने बताया उसके साथ अगर आप ये मेडिसिन लेते हैं, लगातार आप लेते जा रहे हैं, तो आपका बहुत ही अच्छा प्रॉब्लम सॉल्विंग सॉल्व हो जाएगा। और जो d dimer आपका हाई हुआ है उसके लिए जो थ्रोम्बोसिस वगैरह या कोई भी प्रोग्रेसिंग आपका कोई अटैक का चांसेस है बहुत ही कम हो जाएगा। लेकिन ये आफ्टर कोविड का है, ये कोविड treatment का कोई प्रोटोकॉल नहीं है। कोविड treatment के टाइम अगर आपका d dimer हाई होता है तो आपको मेडिकल हेल्प या हॉस्पिटल में एडमिट होकर treatment भी कराना चाहिए। उसका जो नियम है आप उसको ज़रूर फॉलो कीजिएगा। और जो एक डाइट का इम्पोर्टेंट फैक्टर होता है कि कोविड के बाद ये सब जितने भी वायरल प्रॉब्लम है, तो मेरे चैनल पे मैंने ऑलरेडी दे दिया है कि कोविड के बाद ब्लड शुगर का प्रॉब्लम, हार्ट का प्रॉब्लम, वीकनेस का प्रॉब्लम, वो वीडियोस भी आप देख लीजिएगा। और अगर कोई प्रॉब्लम क्वेश्चंस आपका है इस रिगार्डिंग तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर वीडियो को अच्छा लगता है तो वीडियो को शेयर करना और लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नमस्ते दोस्तों।